Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हों और खुश हों। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design summer special dress बनाएंगे। सबसे पहले मैं कान्हा जी को ये ड्रेस पहना कर दिखाती हूँ। हमें देखिए यहाँ पे कान्हा जी को लेना है और इस तरीके से ड्रेस को हमें पहले नीचे की तरफ से कान्हा जी को पहनाना है, फिर ऊपर ले आकर ऐसे हम कंधे पे ये टिप टैप बटन बंद कर देंगे दोनों ही तरफ से। ड्रेस का लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। पीछे की तरफ से भी मैं दिखा देती हूँ। देखिए पीछे की तरफ से ड्रेस का लुक कुछ ऐसे आएगा। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है, मैंने एकदम सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी बहुत आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design summer special dress बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए मैंने देखिए ब्लू कलर के अस्तर के फैब्रिक में से दो पीसेस कट कर लिए हैं। मैंने अस्तर का कपड़ा यूज़ किया है क्योंकि ये बहुत ही पतला होता है। आप देख सकते हैं ये आर पार झलकता है और प्योर कॉटन भी होता है। तो कान्हा जी के लिए गर्मियों में कॉटन का कपड़ा बहुत ज़्यादा आरामदायक रहता है, इसीलिए मैं ये अस्तर का कपड़ा यूज़ कर रही हूँ। और मैं कोशिश करती हूँ कि गर्मियों में कान्हा जी को ज़्यादा से ज़्यादा कॉटन के कपड़े से बनी हुई ड्रेसेस ही पहनाऊँ, जिससे कि उनको आराम रहे। पर अगर आपके पास कॉटन का कपड़ा ना हो या फिर अस्तर का कपड़ा ना हो तो आप इसकी जगह पे रेयॉन, टफेटा सिल्क, चंदेरी कोई भी कपड़ा यूज़ करके बहुत आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अब मैं आपको इसका मेज़रमेंट बता देती हूँ। तो देखिए जब हम इसको मेज़र करते हैं तो इसकी यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल लंबाई है वो साढ़े छः इंच यानी कि सिक्स पॉइंट फाइव इंच है। अब हम इसकी चौड़ाई देखेंगे तो देखिए इसकी जो टोटल चौड़ाई है वो ढाई इंच यानी कि टू पॉइंट फाइव इंच रखी है मैंने, और दोनों ही पीसेस का मेज़रमेंट एकदम बराबर रखा है। अब हमें इसको फोल्ड करके और इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो आज जो हम ये ड्रेस बना रहे हैं वो बिना सिलाई मशीन के बना रहे हैं, इसीलिए मैंने ये सुई धागा ले लिया है और इसमें मैंने डबल करके धागा डाला है जिससे कि मजबूती आएगी। अब हमें पहले एक पीस लेना है और बीच में से इसको हम एकदम बराबर करते हुए फोल्ड करेंगे। देखिए ऊपर से फोल्डेड वाली साइड हो गई और नीचे की तरफ से ये ओपन वाली साइड हो गई है। अब नीचे की तरफ से हम यहाँ से यहाँ तक इसको सुई धागे से टक कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें यहाँ किनारे से देखिए पहले इसको लॉक करना है। लॉक करने के बाद अब हम एकदम छोटे छोटे से टाके लगाएंगे। हमें ध्यान रखना है, बड़ा बड़ा अगर हम टक करेंगे ना तो फिर ये खुलने लगेगा और ड्रेस ख़राब हो जाएगी। इसीलिए देखिए हमें एकदम महीन और पास पास में ऐसे छोटे छोटे से टाके लगा के इसको किनारे तक सिल लेना है।
किनारे तक हमने देखिए इसको सुई धागे से टक कर लिया है। अब यहाँ लास्ट में भी हम इसको लॉक कर लेंगे जिससे कि खुले नहीं सिलाई और ड्रेस ख़राब नहीं हो। तो अच्छे से हमें इसको देखिए यहाँ पे लॉक करके फिर जो एक्स्ट्रा धागा है कट कर लेना है। लॉक करके एक्स्ट्रा धागा कट करने के बाद अब हमें इसको पलटकर सीधा करना है। तो मैं आपको एक तरीका बताती हूँ जिससे कि आप कितनी भी पतली पट्टी हो उसको बहुत आसानी से पलटकर सीधा कर सकते हैं। यहाँ देखिए किनारे की तरफ से ये जो ओपन वाली साइड है तो नीचे से हमने देखिए यहाँ पे सुई धागे से टक किया है, ऊपर की तरफ यहाँ सेंटर में हम अंदर से सुई डालेंगे इस तरीके से और एक बार लॉक कर लेंगे। ऐसे लॉक करने के बाद अब हमें सुई को पीछे की तरफ से इसमें अंदर डालना है और दूसरे तरफ से निकाल लेना है। तो इस तरीके से देखिए हम सुई डालेंगे और दूसरे तरफ से निकाल लेंगे। अब इधर की तरफ से हमने देखिए ये जो टक किया था इसको हम थोड़ा सा अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और हमें यहाँ से धागा खींचते जाना है, जिससे कि ये बहुत आसानी से अपने आप पलटकर सीधा हो जाएगा, हमें बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं हमने इसको पलटकर सीधा कर लिया है। इस तरीके से कितनी भी पतली पट्टी हो आप उसको पलटकर सीधा कर सकते हैं। अब देखिए हमने ये एक पीस बना के तैयार कर लिया है। सेम ऐसे ही ये जो दूसरा वाला कपड़ा हमने कट किया था इसको भी हम तैयार कर लेंगे। हमने देखिए दोनों ही पीसेस बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें लेस लगाएंगे। तो मैंने देखिए ये पिंक कलर की थ्रेड लेस ले लिया है। आप देख सकते हैं ये कितनी सुंदर लेस है और मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाती है। जब भी मैं कॉटन के कपड़े से कोई भी ड्रेस बनाती हूँ ना तो उसके साथ थ्रेड लेस या पॉम पॉम लेस का यूज़ करती हूँ, क्योंकि कॉटन के कपड़े के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। पर अगर आपके पास इसमें की लेस नहीं हो तो आप कोई भी दूसरी पिंक कलर की लेस यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जिस भी कलर के फैब्रिक से ये ड्रेस बना रहे हैं उससे मैचिंग की लेस यूज़ कर लें। अब देखिए जिधर की तरफ से हमने इस पर सिलाई लगाई है उधर की तरफ से ही हमें यहाँ से यहाँ तक इसको सुई धागे से टक करके लेस जॉइंट कर लेना है। ऐसे ही ये जो दूसरा वाला पीस है इसमें भी जिधर की तरफ से हमने सिलाई लगाई है उधर की तरफ से ही यहाँ से यहाँ तक हम लेस लगा लेंगे। इस तरीके से हम देखिए लेस को रखेंगे, फिर यहाँ से इसको सुई धागे से टक करना शुरू कर लेंगे। हमने देखिए जिधर की तरफ से सिलाई लगाई थी उधर से ही सुई धागे से टक करके और लेस को जॉइंट कर लिया है। अब हमें इन दोनों कॉर्नर से इसको डबल फोल्ड करके सुई धागे से टक करना है। तो देखिए एक बार हम ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर एक बार और फोल्ड करेंगे। ऐसे डबल फोल्ड करते हुए फिर सुई धागे से टक करके इसको जॉइंट कर लेंगे। ऐसे ही इधर की तरफ से भी हमें सुई धागे से टक करना है। तो दोनों पीसेस में हम किनारे से देखिए सुई धागे से टक कर लेते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं।
दोनों ही पीसेस में देखिए किनारे से हमने सुई धागे से टक करके और इसको फोल्ड कर लिया है। अब हमें ऐसे रखना है और जो दूसरा पीस है इसको हमें बीचों बीच से ऐसे क्रॉस करके रखना है। फिर हम सुई धागा लेंगे और सेंटर से इसको टक करके एक के ऊपर एक जॉइंट कर लेंगे। बीच में से सुई धागे से टक करने के बाद अब हमें इसमें टिप टैप बटन लगाना है। तो मैंने देखिए ये दो टिप टैप बटन ले लिए हैं। पहले हम इसको ऐसे ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद इसके जो दो पीसेस हैं यहाँ ऊपर की तरफ हमें लगाना है सीधी तरफ से। ये चीज़ हम ध्यान रखेंगे कि दो पीसेस आगे हमें ऊपर की तरफ से लगाना है और ये जो बचे हुए दो पीसेस हैं इनको हमें ड्रेस को पलट कर और यहाँ पीछे की तरफ से नीचे लगाना है। देखिए इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने आगे की तरफ से ऊपर दोनों पीसेस में एक एक बटन लगाया है और अब पीछे की तरफ से हमने नीचे दोनों पीसेस में एक एक बटन लगा लिया है। पर अगर आपके पास टिप टैप बटन नहीं हो तो आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी यूज़ कर सकते हैं। अब ड्रेस कंप्लीट हो गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी new design summer special dress बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.